तो ये dashrath manjhi का घर है। कहाँ से कहाँ है बोल रहे थे? कौन?
ये वहाँ से घर यहाँ चालू है कि कम्मा
यही है वो चिमनी और हथौड़ा जिससे उन्होंने 22 साल तक लगातार मेहनत किया, पहाड़ को काटा।
उनको भी छिटाई ले रहा है।
तो अच्छा, ये dashrath manjhi के नाम पे जो मूवी बना था उससे आप लोगों को कुछ मिला था या फिर वो जब रास्ता बना रहे थे तब का फोटो, उस समय का फोटो कुछ इस तरह का उनका लिया गया है। तो यही है माउंटेन मैन dashrath manjhi के सुपुत्र। सभी कोई बोलते हैं कि हमेशा दिन रात वो पहाड़ काटने में ही लगते थे, तो आप लोगों को खिलाते पिलाते कैसे थे उस टाइम? तो आप छोटे छोटे थे, हम लोग काटे थे।
ये सब 7-7 फीट के ना था, 7 फीट 8 फीट के सब था।
हाँ हाँ हाँ।
देखिए बाबा, पहले देखिए जो खाद का बोरा था उसका देखिए बना करके पहनते थे बाबा।
Hello friends, welcome back to Diksha Mahto vlog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। इंसान अगर कोई भी चीज को चाह ले तो वो क्या नहीं कर सकता। dashrath manjhi का तो आप लोगों ने नाम सुना ही होगा। उनके नाम पे एक 2015 में मूवी भी आई थी, manjhi the mountain man करके। और वही dashrath manjhi जो है एक चिमनी और हथौड़ा की मदद से बड़ा सा पहाड़ को काट करके उसके बीचों बीच से रास्ता बनाए थे। उसी पहाड़ में मैं अभी खड़ी हूँ, आप देख सकते हैं यही वो पहाड़ है और इसी जगह पे वो रास्ता बनाए थे। यही वो रास्ता है जिसको उन्होंने एक चिमनी और एक हथौड़ा की मदद से 22 साल में जो है कंप्लीट किया था इस रास्ता को बना करके। और आप देखिए इसी जगह पे है उनका गांव gehlor, वहीं पे वो रहने वाले थे, वहीं पे वो रहते थे। और हमेशा की तरह जो है इस पहाड़ को पार करके, उस समय इस पहाड़ के आमने सामने रास्ता नहीं हुआ करता था, ये एक बड़ा सा पहाड़ था। उस समय वो पहाड़ को पार करके उस पार जाते थे खेत में काम करने के लिए। उस पार में उनका खेत था, तो डेली की तरह वो उस पार जाते थे पहाड़ में, पहाड़ के उस पार जाते थे काम करने के लिए खेतों में। और उनकी वाइफ जो थी वो डेली खाना पहुंचाने के लिए आती थी। आप देख सकते हैं वो बगल वाला जो चोटी दिख रहा है उसी तरह का पहाड़ था, लेकिन अभी धीरे धीरे ये छोटा हो गया है। तो ऐसे ही पहाड़ को वो चढ़ करके, इसी पहाड़ को वो चढ़ करके अपने हस्बैंड के लिए, dashrath manjhi के लिए खाना पहुंचाने जाते थे उस पार। डेली डेली ऐसे ही करती थी। लेकिन एक दिन क्या होता है उनकी लाइफ में, एक दिन की उस घटना के कारण dashrath manjhi की लाइफ का पूरा जो है उनका जिंदगी ही उथल पुथल हो जाता है। एक दिन उसकी वाइफ ऐसे ही डेली की तरह उस पहाड़ को चढ़ करके वो खाना पहुंचाने जाती है dashrath manjhi के लिए। dashrath manjhi उस पार में काम कर रहे होते हैं। तो क्या होता है, उनकी वाइफ पहाड़ धीरे धीरे चढ़ती हुई जाती है, लेकिन आधा रास्ता में उनका पैर पत्थरों से फिसल जाता है और फिसलने के कारण उनकी वाइफ जो है वो धीरे धीरे लुढ़क करके सीधा पहाड़ के नीचे उतर जाती है। और फिर वो उनको फिर dashrath manjhi उस पार में उनका वेट करते हुए रहते हैं। डेली डेली उस टाइम में खाना पहुंचता था उनके लिए, लेकिन उस दिन नहीं पहुंच पाया। तो वो सोचने लग जाते हैं कि अभी क्या हुआ कि आज मेरे लिए खाना नहीं आ रहा है। तो वो वापस आते हैं देखने के लिए कि अभी तक खाना क्यों नहीं पहुंचा, यह सोच करके। तो फिर आते हैं तो देखते हैं कि उनकी वाइफ जो है जमीन में पहाड़ से लुढ़क करके नीचे उतर गई थी, लुढ़क करके, और उनको चोट काफी लगी थी। तो वहाँ पे आप वो देखते हैं dashrath manjhi के नीचे में उनकी वाइफ गिरी हुई है, तो वो काफी घबरा जाते हैं और हड़बड़ी में नीचे उतर जाते हैं और उनके वाइफ को अस्पताल ले जाने का कोशिश करते हैं। और उस समय अस्पताल उस पार में हुआ करता था, इनका गांव हुआ gehlor, यहाँ पे कोई भी अस्पताल नहीं था उस समय में, कोई भी अस्पताल नहीं था, कुछ सुविधाएं नहीं थी। उस पार में हुआ करता था अस्पताल। रास्ता उस वक्त जो है किनारे किनारे हुआ करता था, ये तो पहाड़ी रास्ता हुआ, इसमें ले जाना आसान नहीं था। ये सोच करके वो रास्ता के किनारे किनारे, पहाड़ के किनारे किनारे जो रास्ता था उसमें ले जाने का कोशिश किया। अस्पताल जब वो पहुंचे तब जब डॉक्टर ने चेकअप किया तो डॉक्टर जो dashrath manjhi को बता दिए कि उनकी वाइफ मर चुकी है। ये सुन करके dashrath manjhi को बहुत बड़ा झटका आया। उसके बाद जब उनके वाइफ को लाए वो और फिर गांव में ही उनका gehlor में ही अंतिम संस्कार किया गया। उसके बाद अंतिम संस्कार के बाद वो काफी सोच में पड़ गए और फिर पहाड़ को देखने लग गए और बोलते हैं कि तेरी वजह से मेरी जो वाइफ है उनका मृत्यु हो गया, वो मर गई तेरी ही वजह से, तो तुझको हम जो है रास्ता बनाएंगे ताकि कोई भी और किसी कोई भी गांव की कोई भी औरत या बहन हो या फिर पत्नी हो किसी की, कोई भी ऐसा ना मरे जैसे मेरी वाइफ मरी है। ये सोच करके जो है वो रास्ता बनाने लग जाते हैं। और केवल एक उनके पास जो है बकरी, कुछ बकरियां थी, 2-3 बकरियां थी उनके पास, तो वो सबको वो बेच करके एक छिमनी और एक हथौड़ा ले लेते हैं और उसी से जो है पहाड़ में वार करने लग जाते हैं, रास्ता बनाने का कोशिश करने लग जाते हैं। तो इसी पहाड़ को आप देखिए, इसी पहाड़ को वो धीरे धीरे काटने का कोशिश करते थे, डेली डेली एक छिमनी और हथौड़ा की मदद से। आप खुद ही सोचिए एक छिमनी कितना बड़ा होता है और एक हथौड़ा कितना बड़ा होता है। तो उसी में से जितना भी हो सकता था वो काफी मेहनत करते थे, उसको काटने का कोशिश करते थे। तब क्या होता है ना कि गांव वाले जो थे, उनके घर के आसपास वाले लोग जो है उनको पागल कहने लगते थे कि देखो वो पागल आदमी और छिमनी और हथौड़ा लेके पहाड़ को काटने चला, उतना बड़ा पहाड़ को काटने के लिए केवल एक छिमनी और हथौड़ा लेके चला है और अकेले काटने के लिए निकल गया है। ऐसे बोल बोल के उनको चिढ़ाया जाता था, उनको पत्थर भी मारा जाता था। फिर भी जो है dashrath manjhi पीछे नहीं हटते हैं। वो इस बात से ये सब सारा चीज सुन के, गांव वालों की जो किचकिच थी वो सबको सुन करके वो परेशान हो जाते हैं। इसीलिए वो क्या करते हैं, गांव में रहना ही छोड़ देते हैं, गांव में रहना छोड़ देते हैं और आ जाते हैं पहाड़ में। इसी पहाड़ में वो आ जाते हैं और यहीं पे फिर वो खेती बाड़ी करने लग जाते हैं। वो अपने लिए, बस अपने लिए ही उतना ही खेती करते हैं जितना वो खाए, जितना वो अपना पेट पाल सके उतना ही खेती करते हैं। लेकिन जब उनका खेती में भी वो अच्छा से खेती नहीं कर पाते थे तब क्या करते थे वो जो है लोगों का एक जगह से दूसरे जगह जो लोग इस पहाड़ से उस पहाड़, इस पार से उस पार सामान ले जाने लाने का काम रहता था, वो dashrath manjhi किया करते थे उस समय लोगों का, ताकि कुछ कुछ पैसा मिल सके या कुछ खाना मिल सके, और उस तरह से वो अपना पेट पाला करते थे। फिर धीरे धीरे वैसे ही करते करते, मेहनत करते करते धीरे धीरे क्या होता है, वो काटते काटते इसी जगह को देखिए, इसी जगह को धीरे धीरे वो काटते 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 जो है बड़ा सा रास्ता बनाने का कोशिश कर रहे थे। और लगभग उनका 22 साल लग गया, उनका लाइफ का जो है 22 साल लग गया उनको इतना बड़ा सा रास्ता बनाने के लिए, तब जाके वो इतना बड़ा रास्ता बना पाए।
तो देखिए dashrath manjhi जो है वहीं से इस पहाड़ को काटना शुरू किए थे और इस रास्ता को बनाए थे। उस समय ये पहाड़ जो है उसके साथ ज्वाइंट था, वो पहाड़ और वो पहाड़ पूरा ज्वाइंट था ये सब, और उसी को काट करके ये छोटा बनाए और इसको रास्ता बनाए। उस समय जो है उनको कभी कभार खाना भी नहीं मिल पाता था, वो गरीब थे, इसी वजह से वो माड़ भात खा करके, साग माड़ खा करके वो इस काम को किया करते थे। लेकिन उस समय जो है कभी कभार वो भूखे पेट भी रहते थे, लेकिन फिर भी एक छिन्नी और हथौड़ा की मदद से 22 साल इस पहाड़ को काटने में लगा दिए थे। उस समय उनको तो लोग पागल कहा कहते थे, क्योंकि वो एक छिन्नी और हथौड़ा को लेकर के आते थे पहाड़ को काटने के लिए, इसीलिए लोग उनको पागल समझते थे। लेकिन अभी देखिए उनके ही नाम पे ये जो रास्ता देख रहे हैं आप, जिनको dashrath manjhi ने खुद बनाया है पहाड़ को काट करके, उसी रास्ता को अभी dashrath manjhi के नाम से जाना जाता है। और वहाँ जो आप लोग को गेट दिख रहा है एक, वहाँ पे जो गेट है उसको भी dashrath manjhi द्वार के नाम से ही जाना जाता है। और वो जो उसके बगल में एक वाइट वाला घर दिख रहा है उसे भी dashrath manjhi स्मृति के नाम से जाना जाता है। यहाँ आके मुझे ऐसा लग रहा है कि इंसानों के लिए कोई भी काम असंभव नहीं है। आप खुद ही सोचिए, आप देख सकते हैं इतना ऊंचा सा पहाड़ को dashrath manjhi ने एक चिमनी और एक हथौड़ा की मदद से, छोटी सी एक चिमनी और हथौड़ा की मदद से जो है 22 साल लगातार काट करके वो इस पहाड़ को इतना लंबा, आप देख सकते हैं इतना लंबा वो पहाड़ था और इतना चौड़ा था, उसको काट करके वो रास्ता बनाए। भूखे प्यासे वो गरीब इंसान थे, उनके पास खाने के लिए भी उतना नहीं था, लेकिन फिर भी उन्होंने 22 साल लगातार मेहनत किया और एक पहाड़ को, एक बड़ा सा पहाड़ को काट करके रास्ता में बदल दिया। अभी मैं इस पत्थर को छू रही हूँ, छू करके ऐसा लग रहा है कि dashrath manjhi जो काट रहे थे एक चिमनी और एक हथौड़ा की मदद से, तो उनका जो है पत्थर बहुत ही कम, एक दिन में बहुत ही कम कट रहा था होगा, क्योंकि इतना जो मजबूत पत्थर है इसको काट पाना उतना आसान नहीं है। लेकिन फिर भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और 22 साल लगातार उन्होंने कोशिश की, मेहनत की और वो करके दिखाए जो वो करना चाहते थे। और यही है वो रास्ता जो पहाड़ के किनारे किनारे घूम के जाती है, और इसी का रास्ता में जाने के कारण उनकी वाइफ की डेथ हो गई थी।
dashrath manjhi जो सड़क बनाए थे वो इसी जगह है। आप देख सकते हैं इस नीम के पेड़ के कारण वो थोड़ा सा छांव हो जा रहा है, वो पता नहीं चल रहा है, लेकिन उसी जगह है dashrath manjhi जो सड़क बनाए थे वो। और ये है उनका समाधि स्थल। जब उनकी मृत्यु हो गई थी तो उनको इसी जगह पे समाधि दी गई थी और इसको अभी सरकार जो है बहुत ही अच्छे से बना दी है। आप देख सकते हैं dashrath manjhi समाधि स्थल यहाँ पे लिखा हुआ भी है। और इसके साथ में dashrath manjhi का जो है वो स्टेचू भी एक बनाया हुआ है जो कि इसी के पीछे में है। आप देख सकते हैं जहाँ पे dashrath manjhi को समाधि दिया गया उसी के जस्ट आगे में यह जो है उनका स्टेचू बनाया गया है। माउंटेन मैन dashrath manjhi के नाम पे अभी एक नगर बना दिया गया है जिसका नाम है दशरथ नगर। आप देख सकते हैं यही है dashrath manjhi. यहाँ पे dashrath manjhi का स्टेचू बना दिया गया है। तो ये dashrath manjhi का घर है। कहाँ से कहाँ है बोल रहे थे?
ये वहाँ से घर यहाँ पूरा बाबा कहा।
अच्छा, अभी तो उस टाइम भी ऐसा ही घर था उनका कि?
हाँ हाँ, पहले मिट्टी था, लेकिन अब पहले का देखिए सरकार का दिया हुआ 3 गो घर बना हुआ है वही।
अच्छा, सरकार का दिया हुआ भी घर बना हुआ है।
हाँ, एक 3 गो घर बना हुआ है सरकार का दिया हुआ,
हाँ, अच्छा, चलिए सामने चल के देखते हैं।
इंदिरा आवास का दिया हुआ बाबे के राज का है, ये देखिए।
हाँ, ओ, इस घर को मतलब सरकार के द्वारा दिया गया है ये वाला।
हाँ, इंदिरा आवास बाबे के राज में मिला था, वही वाला मकान अभी तक बना हुआ है।
हाँ हाँ, हम्म,
और फिर भी तो अभी तक बाबा पर जो है जो मिट्टी का देख रहे हैं वही है।
हाँ हाँ, मिट्टी का ही घर में अभी भी रहते हैं। तो अच्छा, ये dashrath manjhi के नाम पे जो मूवी बना था उससे आप लोगों को कुछ मिला था या फिर?
नहीं, उसमें तो बाबा को चादर उधर ओढ़ाते चल गया, कहा कि 2% देंगे चलेगा मूवी।
अच्छा, हाँ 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 हाँ, बहुत अच्छा मूवी चला था लेकिन।
तो मूवी तो धुआंधार चला, अरे बहुत धूमधाम से चला, कितना रुपया कमाया, लेकिन जिसको नाम से मूवी बनाया गया वही भीख मांगा के भीख मांगे रह गया परिवार।
हाँ, हम्म, हाँ, अच्छा, मतलब पहले बोला गया था कि देंगे, उसके बाद फिर।
अब कुछ देंगे, अब जब धन नहीं दिया तो क्या रहा, जब मेरे धन से धन वाले हो गए, हम जो के हुए हैं।
हम्म हम्म हम्म, हाँ,
आज किसी के नाम से वही जानकारी नहीं था, अगर जानकारी रहता है आदमी को, ये चीज़ को पूछता तो ऐसा काम नहीं होता।
हम्म हम्म।
नहीं पूछने के कारण हर चीज आदमी को हो जाता है गलत,
हाँ, थोड़ा बहुत नॉलेज अगर इस चीज का पता रहता पहले तो थोड़ा सा अच्छा रहता है।
पता रहता था अच्छा रहता।
हाँ,
आप 2% कह के गया, आप कहने की आप कहने खोजे है, वो बड़ी समय ऐसा रहता तो करते नहीं करते।
हम्म, हाँ, उन लोग कहाँ अभी चले गए। तो अभी मैं आई हुई हूँ dashrath manjhi स्मृति भवन, तो अंदर चल के देखेंगे। अभी उनका सारा पुराना पुराना चीज़ सब जो है, ये एक म्यूजियम है, तो यहाँ पे उनके सारी चीज़ें हैं। तो चलिए अंदर चल के देखते हैं। अभी हम लोग म्यूजियम के अंदर में एंटर कर चुके हैं और देखिए यहाँ पे जो है उनका फोटो चिपकाया हुआ है। वो जब पहाड़ को काट रहे थे, वो जब रास्ता बना रहे थे तब का फोटो, उस समय का फोटो कुछ इस तरह का उनका लिया गया है। और यहाँ पे उसी के वो दोनों फोटो तो सेम फोटो है, जब वो पहाड़ काट रहे थे, रास्ता बना रहे थे तब का है। और नीचे में ये देख सकते हैं आप dashrath manjhi जो है मुख्यमंत्री के साथ हैं।
देखिए बाबा, पहले देखिए जो खाद का बोरा था उसका देखिए बना करके पहनते थे बाबा।
ये खाद का कपड़ा था।
हाँ हाँ, जो खाद जो बोरा में चलता था उसी बोरा का देखिए बाबा सिया के पहनते थे, उसी का लुंगी, उसी का देखिए बंडी बना करके।
हाँ, अच्छा। और ऊपर वाला कुछ बोरा टाइप से लग रहा है, ऐसे ही है?
हाँ, तो बोरा का है, जो खाद वाला बोरा होता है उसी का दिया हुआ है बाबा दे करके, तेरे कपड़ा है ऊपर से बोरा है।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ। ओ खाद वाला बोरा, मतलब अभी जो धान सब में जो खाद लगाते हैं वो वाला बोरा।
हाँ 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 हाँ, वही बोरा, वही बोरा के बाबा देखिए बंडी सिया करके पहनते थे। देखिए पॉकेट है।
हाँ हाँ, वैसे बना करके पहनते थे।
हाँ, जो उन समय बाबा का डेट किया है देखिए पहनते थे। और देखिए स्वेटर उन्हीं का है। हाँ, टोपी देखिए बाबा का है, सब उन्हीं का है जितना भी सामान।
ये टोपी सब है जो वो पहनते थे, लगाते थे।
हाँ टोपी, हाँ जो बाबा अपने पहनते थे पहले, वह सब चीज़ इनको रखा हुआ है, अपने देख सकते हैं।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
इधर देखिए बिहार सरकार का जो दिया हुआ है सो लिखे हुए है, जो बाबा का जीवनी है, हाँ जो चाहिए जो लिख दिए हैं।
अच्छा। हम्म। ये उनका पूरा का पूरा जीवनी को जो है यहाँ पे लिख दिया गया है, उनका शुरू से लेकर लास्ट तक का पूरा का पूरा उनका जीवनी यहाँ पे लिख दिया गया है, ताकि कोई भी आए देखे तो पढ़ के समझ सके और जाने उनके बारे में।
हाँ,
ये सब कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे। और कोई कुछ चीजें?
इधर देखिए, इधर जो बाबा का जो है सब जो पुरस्कार मिला है, ये देखिए पुरस्कार सब है।
हाँ, और उनको पुरस्कार जो मिला हुआ था, अवार्ड, वो सब है यहाँ पे।
हाँ,
उनका जो अवार्ड मिला हुआ था, पुरस्कार मिला हुआ था, वो सबको रखा हुआ है यहाँ पे, रख दिया गया है।
और इधर देखिए, हाँ हाँ यहाँ है पेट, हाँ
और जो उनका हथौड़ा छिमनी था पहाड़ काटते वक्त, वो सब। और ये रहा मूवी, हाँ, ये जो mountain man, the mountain man करके जो मूवी आई थी उसका यहाँ पे पोस्टर लगाया गया है। तो देखिए यही है वो चिमनी और हथौड़ा जिससे उन्होंने 22 साल तक लगातार मेहनत किया, पहाड़ को काटा और उन्होंने एक बड़ा सा पहाड़ को काट करके रास्ता में परिवर्तित कर दिया।
चालू है कमवा, उनको भी छिटाई ले रहा है क्या
तो यही है वो चिमनी और हथौड़ा, आप देख सकते हैं।
उतना तो खत्म होते होते अभी पुराना उनको बच रहा है। देखिए वो जो है ना, देखिए।
और मतलब शुरू से काटते काटते जो बचा है ये सबसे ही 22 साल लगातार उन लोग काटे थे।
हाँ हाँ, ये सब तो ये सब 7-7 फीट के ना था, 7 फीट 8 फीट के ये सब था।
हाँ हाँ हाँ, काट काट के मतलब धीरे धीरे खिया खिया के।
हैं हाँ, हथौड़ी से भी काम लेते थे, छेनी से भी काम लेते थे, इस सब से भी सब के।
हाँ। लेकिन वो अकेले, सोचिए, लेकिन वो अकेले जो है 22 साल।
हाँ हाँ, तब आज तो उनके साथ में कौन रहेगा? अब जब पहाड़ फोड़ने गया कोई आदमी चाहेगा कि अब पहाड़िया साथ हम जाए हैं।
हाँ हाँ हाँ। तो वो जो उसको पागल समझा जाता था उनको, जब वो पहाड़ काटने लग गए थे तो उनको कुछ पागल जैसे समझा जाता था क्या कि वो अकेले जाके पहाड़ काट रहे हैं, ऐसा गांव वाला लोग?
हाँ, माता पिता सोचे कि भाई दूगो बाल बच्चा है, अरे तू कमाओ खा, का पहाड़ में फोड़ता है, समझाए नहीं समझे, इनको दिल में ऐसा बैठ गया।
हाँ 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 हाँ।
माँ बाप के कहना नहीं माने, बाल बच्चा भी दूगो अपना पोसे, किसी तरह से पोसते हुए भी संघर्ष 22 वर्ष लगाए और लगा करके आज वो सफ़र किए, और उस सफ़र को आज फल जो है कि उनके बाल बच्चा अपना उठावे हैं।
हम्म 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 हम्म
आज हम लोग का भी समाज का भी आज जैसे कि ऊंचा है या जैसे कि बाबा ने ऐसा किया कि रास्ता बन गया, न सरकार बनाने के बाद था रास्ता नहीं, असंभव था, नहीं था।
हम्म। वही तो, उतना बड़ा पहाड़ को काटना मुमकिन नहीं था। हाँ।
कितना गुजर गए बाप दादा लेके रास्ता नहीं बना। आज बाबा आज जैसा अवतार वैसा पुरुष आ गए हमारे ग्राम gehlor में कि आज हम लोग का आज रास्ता बन गया, आज देखिए हाईवे रोड बन गया है, थाना बन गया बाबा का।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। वो रास्ता के बनने के बाद धीरे धीरे बनने लगा अभी।
तो हाँ, तो चकाचक हो गया बाबा को आने से।
हम्म।
समझ एक तरह से हमारे एरिया में, हमारे गांव में, हमारे घर में भगवान आ गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज देखिए आज दूर दूर से आ रहे हैं ना, वही पगला के देखने के लिए ना, जो नहीं कि पगला समझता था।
हम्म। उस टाइम पगला समझा जाता था उनको,
आज वो आदमी देखो कि आज कहाँ पहुंचे हुए हैं,
कहाँ पहुंच गए, उनके नाम से एक नगर तक बन गया, सोचिए उनका नाम का रोड बन गया।
नगर नगर बस गया, तो रोड बन गया, हर चीज बन गया, बन के तैयार है।
हाँ। तो यही है माउंटेन मैन dashrath manjhi के सुपुत्र। तो आपका क्या नाम हुआ?
हमरा भागीरथ
भागीरथ। तो आपको क्या लगता है कि मतलब उस टाइम में जब आपका बचपन के टाइम में आपको क्या क्या याद है अपने पापा के?
ना, हम वो घड़ी बचपन थे
तो उतना कुछ याद नहीं है उस टाइम पे। तो मतलब जैसे कि आपके पापा जो है पहाड़ काटने के लिए निकल जाते थे, तो आपको क्या लगता था, लोगों की तरह ही उनको पागल टाइप?
लो तो उसका बाप माए और गांव गैरा के सब पागल बना दिया कि तो पागल हो गया, कमाता तो मजदूरी मिलता, बाल बच्चा खियाते, तो ये पागल हो गया, दिन भर पहाड़ी बना कर। इसे पागल समझ के कोई विश्वास नहीं किया। जो 22 साल में रास्ता को बना दिया, तब सबको विश्वास हो गया कि हाँ रास्ता आसपास गाड़ी मोटर चले।
तो ये क्या बोलते हैं, जब वो हमेशा पहाड़ काटते रहते थे, ऐसे सभी कोई बोलते हैं कि हमेशा दिन रात वो पहाड़ काटने में ही लगते थे, तो आप लोगों को खिलाते पिलाते कैसे थे उस टाइम? तो आप छोटे छोटे थे,
ना ना, तो हमको बाबा मामा था ना, दादा दादी।
उन लोग पालते थे। तो आप लोगों को अभी कैसा लगता है कि आपके पापा जो है एक बड़ा सा पहाड़ को काट करके
अभी भी हमारे पिताजी हमारे लिए कुछ नहीं बोला ना।
कुछ नहीं बोला,
नीतीश कुमार जो वहाँ भर्ती था, तो नीतीश कुमार बोला कि देखिए बाबा कुछ बाल बच्चा लिए बोल के जाइए, तो कहा एक बेटा लिए क्या मांगेंगे, सबसे बिहार में बेटी है, हैं? आज तक मकान हमको बना है तो चार काम है क्या करेगा। नीतीश कुमार कहा कि हम पूरा करेंगे। तो देखिए पक्की रोड, नदी में पुल, अस्पताल, थाना, किसान भवन, चार काम वो पूरा नीतीश कुमार कर।
अच्छा कर दिए हैं वो।
हाँ, घर मकान लिए कुछ नहीं बोला कि हाँ मकान कम से कम बना दीजिए, नौकरी उकरी लगा दीजिए, ये नहीं
मतलब उस टाइम में वो कुछ बोल के नहीं गए कि कुछ कर दीजिए मेरे बच्चा लोगों के लिए कुछ कर दीजिए, ये सब नहीं।
नहीं गया, नहीं नहीं, बोलवे नहीं किया। तब न घर आए ऐसा ही बोलता तो वो नीतीश कुमार के का लगता कलनिया गुला देता मकान हमको बन जाता।
तो यही था कहानी dashrath manjhi का, भारत के माउंटेन मैन का। तो फ्रेंड्स आज का ब्लॉग आया नहीं पे करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए, और अगर चैनल में नहीं आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।